हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। तो Uksssc का एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया है संवाद एक जो कि कल रात साढ़े ग्यारह या बारह बजे के आसपास आया था, जो कि संबंधित है ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र में संबंधित त्रुटियों के संबंध में। देखिए दोस्तों, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने यहाँ पर स्पष्ट कर दिया है इस नोटिफिकेशन के माध्यम से कि अगर आप अपना गलत ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट अपलोड करते हैं या गलत जानकारियाँ भरते हैं ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट के संबंध में, तो आपका अभ्यर्थन निरस्त कर दिया जाएगा। तो आप में से जितने भी लोगों ने पुराने फॉर्म भरे हुए हैं, वीडियो बीपीडीओ, कनिष्ठ सहायक, सचिवालय सुरक्षाकर्मी या अन्य कोई फॉर्म जिनमें उनके पास में ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट नहीं है या फिर उन्होंने ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट से संबंधित गलत जानकारियाँ भरी है, तो उनका अभ्यर्थन निरस्त कर दिया जाएगा। और आयोग ने यहाँ पर डायरेक्टली ये संवाद के माध्यम से बताया है, क्योंकि अभी हाल ही में दोस्तों जेई सिविल का एग्जाम पेपर हुआ था, तो जेई सिविल में बहुत सारे लोगों ने क्या किया हुआ है कि वो ओबीसी, एससी, एसटी कैटेगरी से आते हैं और उन्होंने वहाँ पे ईडब्ल्यूएस सेक्शन पे क्लिक किया हुआ है, जिस कारण आयोग के द्वारा उन्हें कारण बताओ नोटिस भी जारी कर दिया गया है और हो सकता है उन्हें इन गलती के लिए चयन से वंचित भी कर दिया जाए। लेकिन हो सकता है दोस्तों सिविल वाले बच जाए, लेकिन आगे से आप लोगों को ध्यान रखना है कि अगर आपने कोई फॉर्म भरा हुआ है जिसमें आपकी कैटेगरी ईडब्ल्यूएस जो कैटेगरी है वो सिर्फ जनरल वालों के लिए है दोस्तों, ओबीसी, एससी, एसटी से उसका कोई भी संबंध नहीं है। तो अगर आप ओबीसी, एससी, एसटी है तो आप ईडब्ल्यूएस में क्यों क्लिक कर रहे हैं, वो आपको करना ही नहीं है। और इसी के साथ में ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र की वैधता के संबंध में भी आयोग ने दोस्तों इस नोटिफिकेशन में क्लियर कर दिया है कि ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र की वैधता उत्तराखंड राज्य के जो शासनादेश है ईडब्ल्यूएस से संबंधित, उसमें वित्तीय वर्ष पर आधारित की गई है, एक अप्रैल से लेकर के 31 मार्च के आधार पर। तो अब आप सभी लोग याद रखें, आपको अपना ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट 1 अप्रैल से 31 मार्च के आधार पर ही तैयार करना पड़ेगा। सपोज that दोस्तों आपने फरवरी 2021 में ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट बनाया हुआ है, तो आपका वो सर्टिफिकेट सिर्फ और सिर्फ 31 मार्च 2021 तक ही वैलिड होगा, पूरे एक साल तक वैलिड नहीं होगा, क्योंकि वित्तीय वर्ष हमारा 1 अप्रैल से शुरू हो जाता है और 1 अप्रैल से पहले ही आपका वो आप कभी भी बनाए दोस्तों वह वित्तीय वर्ष के लिए बस लागू रहेगा, पूरा एक वर्ष के लिए लागू नहीं रहेगा। चलिए इस नोटिफिकेशन के बारे में सबसे पहले बात कर लेते हैं। अवगत कराना है कि हाल ही में उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा कनिष्ठ अभियंता सिविल पदकोड इतना इतना का परिणाम जारी किया गया। परिणाम जारी होने के बाद जब अभिलेख सत्यापन हुआ तो उस समय अभ्यर्थियों के ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्रों के संबंध में निम्न त्रुटियां देखी गई हैं। कुछ अभ्यर्थी ने एससी, एसटी, ओबीसी श्रेणी के साथ में भी ईडब्ल्यूएस में आवेदन कर दिया है, जबकि इनको एससी, एसटी, ओबीसी का आरक्षण पहले से उपलब्ध है, तो ईडब्ल्यूएस आरक्षण क्यों उपलब्ध होगा। दूसरा, ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र निर्धारित अवधि का ना होने के बावजूद ईडब्ल्यूएस श्रेणी का चयन आवेदन पत्र में किया गया, यानी कि वो एक्सपायर हो गया है या वो वित्तीय वर्ष के हिसाब से लागू नहीं है। साथ ही सामान्य या फॉर्म भरने से पहले ही वह एक्सपायर हो गया था या फॉर्म भरने की लास्ट डेट के बाद उसे बनाया गया है। वह ईडब्ल्यूएस श्रेणी को बिना ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र के चयन किया गया कि उनके पास में ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र है ही नहीं, तब भी उन्होंने ईडब्ल्यूएस को चयन कर दिया गया है। तो ये एक मेजर प्रॉब्लम्स है दोस्तों। आगे आने वाले एग्जाम्स में हो सकता है कि आपने ऐसी गलतियां करी तो आपका अभ्यर्थन निरस्त भी हो सकता है, तो इसलिए ध्यान रहें, आपने अगर ऐसी गलतियां करी हुई हैं तो संशोधन कर लीजिएगा ओटीआर में Uksssc के माध्यम से। अभी जल्द ही आपका संशोधन के लिंक ओपन हो जाएंगे। कनिष्ठ अभियंता सिविल के चयन के इन मामलों पर आयोग के द्वारा बैठक में विचार किया गया एवं इस तरह की त्रुटियों को गंभीर माना गया। साथ ही ऐसे अभ्यर्थियों को कारण बताओ नोटिस भी जारी किया गया है। ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र के संबंध में लगातार विभिन्न चयनों में अभ्यर्थियों द्वारा आवेदक पत्र में गलत सूचना दी जा रही है। ऐसे में मेरिट के बावजूद ऐसे अभ्यर्थियों को चयन से वंचित भी रखा जा सकता है। देखिए दोस्तों, साफ लिखा गया है, अगर आप मेरिट में आते भी हैं तब भी आपका चयन रोका जा सकता है। अतः इस संवाद के माध्यम से सभी अभ्यर्थियों को सचेत किया जाता है कि वे आवेदन पत्र व ओटीआर भरने में अतिरिक्त सावधानियां रखें। प्रत्येक आवेदन पत्र भरने के पूर्व ओटीआर को उसके अनुरूप संशोधित करें व उसके बाद ही अपना आवेदन भरना प्रारंभ करें। ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र के मामले में यह भी स्पष्ट किया जाता है कि यह आरक्षण की ऊर्ध्व श्रेणी है, वह एक उपश्रेणी नहीं है। अतः इसका चयन करते समय प्रमाण पत्र आदि को भी देख लें। एससी, एसटी, ओबीसी के अभ्यर्थियों के लिए यह कानून उपलब्ध नहीं है। ऐसे में आरक्षण की दो श्रेणियां के चयन से अभ्यर्थी के मेरिट होने के बावजूद उसे आरक्षण से वंचित रखा जाएगा। यह भी स्पष्ट करना है कि राज्य सरकार द्वारा इस आरक्षण की अवधि के लिए वित्तीय वर्ष, देखिए दोस्तों साफ लिखा गया, यह भी स्पष्ट करना है कि राज्य सरकार द्वारा इस आरक्षण की अवधि के लिए वित्तीय वर्ष अर्थात एक अप्रैल से लेकर के इकतीस मार्च को स्वीकृत किया गया है। तो आपको भी अपना ईडब्ल्यूएस अब वित्तीय वर्ष के आधार पर दोस्तों चलाना पड़ेगा, क्योंकि आयोग ने यहाँ पे स्पष्ट कर दिया। अभी तक आयोग की तरफ से स्पष्टता नहीं थी, लेकिन अभी आयोग ने यह स्पष्ट कर दिया है। अतः इस आरक्षण का लाभ लेने के लिए इस अवधि का ध्यान रखें व इसे आवेदन पत्र में अनावश्यक चयन या क्लिक ना करें। दोस्तों ये अवधि का आपको ध्यान रखना है, एक अप्रैल से इकतीस मार्च वाली। अगर आपने इससे पहले इकतीस मार्च के बाद वाला कोई इकतीस मार्च से बाद वाला कोई फॉर्म भरा हो और उसमें पहले साल का ईडब्ल्यूएस लगा दिया हो तो आप वहाँ पे आप संशोधन करेंगे, ये आपको याद रखना है। अभ्यर्थी कृपया यह भी ध्यान दें कि समय समय पर आयोग आवेदन पत्रों में संशोधन का अवसर देता है। इस अवधि में अपने आवेदन पत्र की सभी प्रविष्टियों को ध्यानपूर्वक देखकर गलतियों को सुधार कर लें। ईडब्ल्यूएस प्रमाण पत्र की त्रुटि को विशेष रूप से देखकर उसका संशोधन भी कर लें। आपको यह भी स्पष्ट करना है कि चयन प्रक्रिया आपके आवेदन पत्र भरने से प्रारंभ होती है। आवेदन पत्र में भरे गए डाटा प्रविष्टियों के आधार पर ही प्रवेश पत्र जारी किए जाते हैं एवं उसी के आधार पर परीक्षा परिणाम तैयार होता है। साथ ही आवेदन पत्र में अभ्यर्थी यह घोषणा भी करते हैं कि उन्होंने आवेदन पत्र को देख लिया है, वह सभी सूचनाएं सही भरी गई हैं, वह गलत सूचना के लिए वह स्वयं जिम्मेदार होंगे। और एट लास्ट आयोग ने दोस्तों यहाँ पे स्पष्ट कर दिया है कि राज्य की सेवा में आने वाले अभ्यर्थियों को आवेदन पत्र में ऐसी गंभीर त्रुटियों या गलत सूचना देने की अपेक्षा नहीं की जाती है एवं इस आधार पर उनका अभ्यर्थन निरस्त होता है तो इसके लिए अभ्यर्थी स्वयं जिम्मेदार होंगे। कृपया भविष्य में त्रुटि रहित आवेदन पत्र सुनिश्चित करें तथा संशोधन का अवसर मिलने पर इसे सतर्कता से प्रयोग करें। तो दोस्तों ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट का एक बहुत बड़ा इश्यू हो गया है, आप लोग जरूर अपना <laughs> आपका जो भी प्रॉब्लम्स है उसे सॉर्ट आउट कर लीजिएगा। अगर आपने गलत ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट लाया हुआ है या उसे येस किया हुआ है, गलती से भी येस किया हुआ है, तो आप वहाँ पर आप जब भी संशोधन के लिंक खुलेंगे, अभी दोस्तों आपके सितंबर अक्टूबर नवंबर माह में एग्जाम्स होने हैं, उससे पहले संशोधन के लिंक खुलेंगे तो आपको वहाँ पर ये सभी चीज़ें संतो-, संशोधित कर लेनी है। और आपके अगर कोई सवाल होंगे तो आप कमेंट बॉक्स में ही पूछ सकते हैं। और दोस्तों कभी-कभार ऐसा हो पाता है कि मैं कमेंट बॉक्स में आप लोगों के सवालों का जवाब नहीं दे पाता हूं, तो हमारे जो कुछ जानकार मित्र होते हैं वो लोग आप लोगों के जवाब दे देते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching video, see you next time, धन्यवाद।